What is the story writing? Story writing होती क्या है? सबसे पहले अब आप समझ गए story writing क्या होती है। Connecting a proper sequence in order to create all this incident in a proper pattern. मतलब विभिन्न हिस्सों को जोड़ जोड़ करके एक अच्छे पैटर्न में किसी बीती हुई घटना को, कहानी को जोड़ने की कला को कहानी लेखन या story writing कहते हैं। अब story writing दो प्रकार की है, एक होता है इमेजिनरी और एक होता है रियल। रियल मतलब जो पास्ट में बीती हुई घटनाएँ हैं उसके बारे में अगर आप लिखते हैं तो वो होता है रियल। इमेजिनरी क्या है? जो आप काल्पनिक बना लेते हैं। जैसे पहले के समय में हमारे दादी दादा हमें बहकाने के लिए, फुसलाने के लिए कुछ काल्पनिक राजाओं की, रानियों की, परियों की कहानियाँ सुनाया करते थे। अब ध्यान रखना, story writing ये बहकाने की या दादा दादी की सिर्फ बात नहीं है, यह आपके एग्ज़ाम में आने वाले राइटिंग स्किल का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है, जिसमें आप story लिख करके अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। अब story writing के लिए, story writing में जाने के लिए हमें अगले पॉइंट में कुछ बातें हैं, कुछ खास बातें हैं, ध्यान में रखनी होगी। और याद रखिए बच्चों, ये वीडियो का अंतिम स्लाइड देखते देखते आप सारे लोगों को story writing आ जाएगी, पक्का, श्योर एंड सर्टन। इसलिए बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा एक एक पॉइंट को समझिए, देखिए और उन बातों को कॉपी करके आप तुरंत एक story लिखने बैठ जाएंगे और याद रखिए आप अच्छे से स्टोरी राइटर बन जाएंगे। लेकिन फिर भी एक बात बताना चाहूँगा, आप राइटर नहीं हैं, आप story writing नहीं करेंगे, आप story को डेवलप करेंगे। डेवलप कैसे करेंगे आगे हम आइए देखते हैं स्लाइड में, व्हाट इज story writing. अब इसमें हम देखेंगे story writing होती क्या है। यहाँ पर सबसे पहले story में क्या-क्या करेंगे वो तो हम बाद में देखेंगे, पहले ध्यान रखिए कुछ ऐसी बातें होती हैं जो कि हमें बिल्कुल ही story में अप्लाई नहीं करनी चाहिए। वो डो, डोंट्स कौन-कौन सी बातें हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। नंबर एक, रिपीटेड वर्ड्स। आप अपनी कहानी में, अपनी story में बार-बार एक ही शब्द कई बार जब आप लिखते हैं वो देखने में भद्दा लगता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है, इम्प्रॉपर लगता है और इसका बैड इफेक्ट पड़ता है आपकी story writing पर और आपके मार्क्स पर। जैसे बार बार आपने एंड का यूज़ किया है, देन का यूज़ किया है, बारंबार आप ही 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 करते जा रहे हैं, इन सबसे बचने का प्रयास आपको करना है, वहाँ पर प्रोनाउन या नाउन का अल्टरनेट चेंज करके। Number two, number two, first person और सेकंड पर्सन का यूज करने से बचिएगा। फर्स्ट पर्सन जैसे I, me, my, we, us, our, you and your, इनका उपयोग आप अपनी story में नहीं करेंगे। हाँ, तब कर सकते हैं अगर प्रॉपरली आपको उसको डायरेक्ट स्पीच में देना हो, तब आई मी माई का यूज करके आप उसे इन्वर्टेड कॉमा में बंद करके रखेंगे। नंबर फोर क्या है? नंबर फोर है प्रेजेंट और फ्यूचर का भी यूज आप नहीं करेंगे। आप अपनी story writing को पास्ट टेंस में ही लिखने का प्रयास करेंगे, प्रेजेंट या फ्यूचर नहीं यूज करेंगे। और हाँ, अगर आप प्रेजेंट या फ्यूचर में कहीं एक या दो बार करना चाहते हैं उसको आप इन्वर्टेड कामा में बंद करके रखेंगे, ये आपके लिए अच्छा होगा। आपको इतनी बातें अपनी story writing में इन बातों से आपको बचना होगा या फिर बचने का प्रयास करना होगा। अगली बात क्या है? डूज। क्या-क्या आपको करना है, कैसे आपको करना है। नंबर वन, सबसे पहली बात, use past tense in your story developing. आप स्टोरी को डेवलप करने में पास्ट टेंस का यूज करते जाएंगे। नंबर टू, सुटेबल प्लॉट। आप प्लॉटिंग बढ़िया करेंगे, प्लॉटिंग आपकी अट्रैक्टिव होनी चाहिए। प्लॉटिंग मीन्स क्या होता है, आप एक स्टोरी लिखने जा रहे हैं, अब स्टोरी किसके बारे में है, स्टोरी किसके लिए आप डेवलप कर रहे हैं, वो किंग है, farmer है या कोई एनिमल है। अब आप मान लीजिए आप कहते हैं once upon a time there was a king in a village. एक बार की बात है, एक गांव में एक राजा रहता था। What nonsense, ये आप कैसे लिखेंगे? राजा गांव में, गांव में आप farmer दिखा सकते हैं और कोई बातें बता सकते हैं, राजा तो राज्य में ही दिखाएंगे। इन सारी बातों से बचने का प्रयास कीजिए। नेक्स्ट है सुटेबल थीम। आप थीम को बहुत ही अट्रैक्टिवली डेवलप करेंगे। थीम मीन्स जैसे मान लीजिए गांव की बात है, किसान की बात है, farmer अपनी फसलों को देखकर बहुत खुश होता था, फसलें हरी भरी थी, चारों तरफ हरियाली थी, अच्छे खेत थे, फार्मिंग थी, ट्रीज थे, नदी है, झरना है, रिवर है। इन सारी चीज़ों के शब्दों को एक एक करके आप उसमें डालने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट है सुटेबल टाइटल। आप अपनी कहानी को एक आकर्षक टाइटल देंगे ताकि दर्शक उसको देख करके अगर ना भी पढ़ना चाहें तो भी टाइटल को देख करके आपकी स्टोरी की तरफ वह अट्रैक्ट होंगे। नेक्स्ट कॉन्फिडेंस। लिखने के पहले आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंस हो जाइए कि आप जो भी लिखने जा रहे हैं वो निश्चित रूप से आप बहुत ही अच्छे से उस स्टोरी को डेवलप कर पाएंगे। अब इन बातों को दिमाग में रख करके आगे चलते हैं, story writing में और क्या-क्या बातें ज़रूरी होती हैं। नंबर नेक्स्ट, सम स्पेसिफिक वर्ड, अब यहाँ पर कुछ वर्ड दिए जा रहे हैं अपनी स्टोरी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, आकर्षक बनाने के लिए। इन शब्दों का यूज यदा कदा कभी कभार कर लिया करेंगे। जैसे देयरफॉर, देयरफॉर मीन्स इसलिए। अब बार बार आप लोग इसलिए को सो लिखते हैं, एक बार लिखे, दो बार लिखे, तीन बार लिखे, सो कितनी बार लिखेंगे? देयरफॉर लिखेंगे तो इस ये जो देयरफॉर वर्ड है मीनिंग यद्यपि दोनों की एक है, सो देयरफॉर, लेकिन इसको बोलने में, पढ़ने में, समझने में सो से ज़्यादा इफेक्टिव दिखेगा। बिकॉज का यूज करें, बिकॉज ऑफ का यूज करें, सो दैट का यूज करें, after all, due to, rather than, one morning, at the very moment, इन सारे वर्डों का उपयोग, ऐसे कुछ और वर्ड्स आप अपने डिक्शनरी में शामिल कीजिए। जब आप स्टोरी डेवलप करने जा रहे हैं, स्टोरी डेवलपिंग आपका शौक है, आपको नंबर पाने हैं, तो ऐसे शब्दों का एक डिक्शनरी, एक लिस्ट बना कर रखिए कि हम अपनी स्टोरी में कौन-कौन से शब्द, कौन-कौन से अच्छे आकर्षक वर्ड डाल सकते हैं। जितना ज़्यादा अच्छे वर्ड का उपयोग करेंगे आपकी मार्किंग उतनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी। अब क्या है सम ग्रामेटिकल पॉइंट। यद्यपि आपकी स्टोरी राइटिंग पूरा का पूरा ग्रामर है, इसमें कोई दो राय नहीं, फिर भी कुछ खास ग्रामर आप अपने स्टोरी में यूज कीजिए ताकि वह एग्जामिनर को आंखों के सामने तुरंत दिखे, उससे आपकी राइटिंग बहुत अच्छी दिखेगी। जैसे यूज ऑफ नो सूनर, ऐसा सेंटेंस यूज कीजिए जिसमें नो सूनर देन आया हुआ है। कहीं कहीं पर आप यस नो टाइप क्वेश्चन कर लीजिए, कहीं पर क्वेश्चन टैग का यूज करिए, कहीं पर हार्डली का यूज कीजिए, देन का कीजिए, दो आल्दो बट का यूज कीजिए, इफ अनलेस का यूज कीजिए, नाइदर नार, ईदर और, इफ अनलेस. एक ग्रामर का उपयोग कम से कम दो चार बार अपनी पूरी स्टोरी में यूज करेंगे तो आपकी स्टोरी की जो प्लॉटिंग है बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया दिखेगी, बहुत सुंदर दिखेगी, जो कि आपको अच्छे नंबर दे देगी। अब इसके बाद आपको करना क्या है, आइए देखते हैं। स्टोरी क्वेश्चन आपको मिलता कैसे है। आपकी क्वेश्चन पेपर में आप सामने देख रहे हैं, ऐसे कुछ वर्ड्स रहते हैं, बीच में गैप रहता है, डैश रहता है। A boy dash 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 sells newspaper for living, अपनी आजीविका के लिए न्यूज़पेपर बेचता है। कंप्लीट स्टडीज, अपनी स्टडीज को कंप्लीट करता है। सर्च फॉर जॉब, जॉब की तलाश में निकलता है। Got the job and start to live happily, उसे काम मिल जाता है और कहाँ वो अपना ज़िंदगी आसानी से खुशी खुशी जीने लगता है। अब यही आपकी पूरी स्टोरी की थीम है।
इसमें आप कौन सा वर्ड डालते हैं, कैसी स्टोरी डालते हैं, क्या नाम देते हैं, वो बच-, बच्चा वो शहर का है कि गांव का है, एक सुटेबल प्लेस आप बना करके अपने मन में एक कल्पना, काल्पनिक कहानी बनाने का आप प्रयास करेंगे, because this is imaginary story. देखिए ये आपका क्वेश्चन फॉर्मेट ये हो सकता है, या फिर इन दिनों इस समय में जो आपके बोर्ड के एग्जामिनेशन क्वेश्चन आता है वह अगली स्लाइड की तरह है। देखिए यहाँ क्या है, dash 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 the boy got the job and started to work happily. लड़के को काम मिल गया और वह खुशी खुशी काम करने लग गया। मतलब आपकी स्टोरी का जो हीरो है, जो सेंटर है, वो बॉय है, लड़का है। उसी को आप सेंटर मान करके पूरी स्टोरी को डेवलप करना है। अब स्टोरी को आप डेवलप करने जा रहे हैं तो सबसे पहले सोचिए आप, आपके दिमाग में जो सेंटेंस बनेंगे, जो आप कल्पना करेंगे, वो आपकी मदर टंग में होते हैं, english में नहीं। आपकी मदर टंग मराठी हो सकती है, गुजराती हो सकती है, हिंदी हो सकती है। आपके मन में पहले वो सारे सेंटेंसेस आपकी मदर टंग में ही बनेंगे और बाद में आप उसको ट्रांसलेट करके अपनी आंसर शीट पर लिखते हैं। अब वो कैसे बनाएंगे, किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, इसके नियम तो बहुत लंबे चौड़े हैं, लेकिन मैं आपको 8 से 10 पॉइंट आज दूंगा इस स्टोरी में। उस 8 से 10 पॉइंट का यूज करके आप 100% एक अच्छे स्टोरी डेवलपर बन सकते हैं और अच्छे नंबर ले सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे करेंगे। How to develop story, हम स्टोरी को डेवलप करें कैसे। पेन आपकी निकल गई है, दिमाग काम करना शुरू कर दिया है। अब आप कहानी सोचते चले जा रहे हैं, आपके दिमाग में हिंदी के वाक्य बनते जा रहे हैं और हिंदी के वाक्य को आपको सिर्फ क्या करना है, english में ट्रांसलेट करके अपनी आंसर शीट पे लिखना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम होती है। जो वर्नाकुलर मीडियम के हैं, हिंदी मीडियम है, मराठी मीडियम है, तेलुगु तमिल के हैं, जिनके मदर टंग english नहीं है या जो english मीडियम नहीं है, उनको स्टोरी लिखने में, सेंटेंस क्रिएशन में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पर पूरे टेंस पढ़ाते तो नहीं बैठूंगा, नहीं तो आपका स्टोरी काफ़ी लंबी हो जाएगी, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, आप इसमें बोरिंग फील करेंगे। उसलिए आपको 8 से 10 पॉइंट आज मैं दूंगा, उसी पॉइंट को दिमाग में रख करके आप स्टोरी को डेवलप करेंगे। ध्यान रखना, अगर ऐसे कोई सेंटेंस आते हैं, ऐसे कोई वर्ड्स आते हैं जो आपको नहीं आ रहे हैं, तो आप उस सेंटेंस को करेंगे ही क्यों? उसी सेंटेंस को आप उस रूप में कन्वर्ट कीजिए, ट्विस्ट कीजिए जो आप जानते हैं, जो आपने पढ़ा है, जो आप कर सकते हैं। आइए देखते हैं एग्जाम्पल।
नंबर वन, अगर आपके दिमाग में एक ऐसा सेंटेंस आता है जिस सेंटेंस के हिंदी वाक्य के अंत में या, ये, ई या फिर ता था, ती थी, ते थे आए, जैसे वह चला गया, वह मर गया, कौवे ने लोमड़ी को देखा, लोमड़ी ने कौवे को देखा, कौवे ने एक घड़ा देखा, इस प्रकार से देख रहे हैं या ये ई आता है। ऐसे सेंटेंस जब भी, हाँ ध्यान रखना, यहाँ पर मैं टेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, ये पहचान हिंदी की पहचान है और english कन्वर्ट कैसे करना है। तो अगर आपके हिंदी वाक्य में ये सारी पहचान वाले सेंटेंस आते हैं, और याद रखना ये सेंटेंस जिसके वाक्य के अंत में या, ये, ई, ता था, ती थी, ते थे है, आपकी पूरी स्टोरी में मोर देन सिक्सटी परसेंट यही सेंटेंस मिलेंगे, मोर देन सिक्सटी परसेंट याद रखना। अब देखिए इसमें करेंगे क्या, सब्जेक्ट लेंगे सबसे पहले, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब सेकंड फॉर्म में, यहाँ जो we to लिखा गया है वर्ब है सेकंड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट ले लेंगे। एग्जाम्पल जैसे कौवे ने लोमड़ी, लोमड़ी ने कौवे को देखा। अब एक कहानी है, लोमड़ी ने कौवे को देखा, लोमड़ी देखा, अंत में आ आया, क्या करेंगे, the fox saw the crow, लोमड़ी कौवे के पास गई, लास्ट में ई आया, the fox went to the crow. ऐसे सेंटेंस आप ध्यान रखना, सिर्फ ये पहचान दिमाग में रखेंगे और ये जो छोटा सा नियम है उसको दिमाग में रखेंगे, आपका सेंटेंस कहीं भी कोई गलत नहीं हो सकता। और दूसरी बात, अगर मान लीजिए यही पहचान वाले सेंटेंस नेगेटिव में आ जाते हैं, तब आपको क्या करना है, सब्जेक्ट लेना है, did not लिखना है, वर्ब जहां आपने सेकंड लिया था वहां पर फर्स्ट करना। जैसे लोमड़ी ने खाना नहीं खाया, लोमड़ी ने पानी नहीं पिया, राजा ने मुझे नहीं देखा, the king did not see to me, मैंने पत्र नहीं लिखा, I did not write a letter. इस प्रकार से आप स्टोरी को इस पहचान वाले सेंटेंसेस को बनाएंगे। इस पर खास ध्यान रखना क्योंकि सबसे ज़्यादा सेंटेंसेस आपको स्टोरी में इसी टेंस में मिलेंगे, इसी पहचान के मिलेंगे। आइए देखते हैं, अगर मान लीजिए आपके दिमाग में ये सेंटेंस नहीं कुछ और पहचान का आता है तो क्या करेंगे, ये पहचान है। अगर आपके दिमाग में जो हिंदी का वाक्य चल रहा है उसके अंत में रहा था, रही थी, रहे थे ये आता है, अब सिंपली क्या करेंगे, सब्जेक्ट लेंगे, सब्जेक्ट के आधार पे अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वॉच का यूज करेंगे, प्लूरल है तो वर का यूज करेंगे, उसके बाद वर्ब आईएनजी लेंगे। मतलब जैसे एक लोमड़ी जंगल में भटक रही थी, अब आप देखेंगे लास्ट में क्या रही थी। A fox was wandering in the forest. ठीक है, पहचान में गया ना। एक लड़का स्कूल जा रहा था, a boy was going to school. मैं नहा रहा था, I was taking the bath. वे खाना खा रहे थे, they were taking the food. इस प्रकार से आप सेंटेंस को बनाएंगे। अब आइए देखते हैं, अगर अगली पहचान मिल जाए तो क्या करेंगे। ये है अगली पहचान। अगर आपके हिंदी वाक्य के अंत में या था, ये थे, या चुका था, चुकी थी, चुके थे, दोनों का मतलब जैसे वह चला गया था, वह जा चुका था, लास्ट में या था या चुका था, ऐसे सेंटेंसेस आते हैं तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट लेंगे। english का स्ट्रक्चर नीचे देखते जाइए। पहले आप सब्जेक्ट लेंगे, सब्जेक्ट के तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैड लेना है, had, H A D had, और उसके बाद में आपको वर्ब थर्ड फॉर्म में करना है। अब जैसे लोमड़ी भाग गई थी, the fox had run away. मैंने खाना खा लिया था, I had taken food. मैं नहा लिया था, I had taken the bath. उसने पत्र लिख लिया था, he had written a letter. इस प्रकार का सेंटेंस आप बनाएंगे। याद रखना, हिंदी के वाक्य की पहचान और उसके नियम आपको एक घंटे हार्ड वर्क करने की बात है, बाकी पूरी लाइफ के लिए you will be a best story developer, I am sure. आइए देखते हैं अगर इसके अलावा कुछ और पहचान मिलती है तो वो क्या हो सकती है। अगर आपके वाक्य के अंत में सका, जैसे वह जा सका, वह पा सका, वह सो सका, पाया, वह कर पाया, वह सो पाया, वह जा पाया, सकता था, वो खा सकता था, वह पढ़ सकता था, ऐसी पहचान के सेंटेंस आए। अगर न आए तो आप खुद इसको माने अपनी हिंदी वाक्य को इसमें लाने का प्रयास कीजिए, उसी के आधार पे आप डेवलप करेंगे। जैसे वह नहीं सोच पाया, वह नहीं सोच पाया, क्या होगा? सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे कुड, उसके बाद V one, he could not think, what to do, वह वहां नहीं जा सका, he could not go there. हम पत्र नहीं लिख सकते थे, we could not write a letter. Could का यूज करके ये सेंटेंस आप बनाएंगे। आपकी पूरी story, story में दो या तीन बार ऐसे सेंटेंस आप यूज कर सकते हैं। आइए देखते हैं अगली पहचान क्या है। नेक्स्ट है, आपकी कहानी में मोस्टली ये सेंटेंस मिलता है, उसके पास एक कार थी, एक राजा थे, राजा के पास तीन रानियां थी, रानी के पास दो नौकर थे, मेरे पास एक कलम थी। ऐसे में आप हैड का यूज करेंगे, पास की मीनिंग दिखाने के लिए हैड का यूज करेंगे। जैसे मेरे पास एक किताब थी, I had a book.
राजा के पास तीन रानियां थी, the king had three queens. इसमें हैड का यूज करके आप इस सेंटेंस लगाएंगे और आप अपनी ध्यान रखना स्टोरी प्रयास कीजिएगा कि ऐसे सेंटेंसेस लाने का प्रयास कीजिए। ये देखो ये सेंटेंसेस खुद नहीं आने वाले हैं, जो पहचान आपने पढ़ी है, जो समझी है, जो देखी है, उसी में सेंटेंस को लाने का भरपूर प्रयास कीजिए। पहली स्टोरी में थोड़ा टाइम लगेगा, नेक्स्ट में और कम लगेगा, नेक्स्ट में और कम, धीरे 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 आप जब इसके हैबिचुअल हो जाएंगे तो बिना सोचे स्टोरी लिखना शुरू कर देंगे। लेकिन शुरू शुरू में आपको इसी पॉइंट के आधार पे चलना है। हाँ, तो अब देखते हैं आगे स्लाइड में क्या है। अगली स्लाइड में है, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। अगर आपके सेंटेंस में दिन, महीना, मौसम, तारीख या समय दिखलाना हो तो बड़ा मुश्किल हो जाता है अगर नियम आप नहीं जान जाते हैं। जैसे बरसात हो रही थी, अब बरसात हो रही थी लगे सोचने रेन इज होने का क्या होता है, नहीं आया, कोई बात नहीं। दिन, महीना, मौसम दिखलाने के लिए सब्जेक्ट आप लगाते हैं इट। क्या लगाते हैं? इट। इट वॉज, जैसे सुबह का समय था, it was time of morning. रविवार का दिन था, इट वॉज संडे। बहुत गर्मी थी, इट वॉज टू हॉट। आधी रात का समय था, इट वॉज मिडनाइट। जनवरी का महीना था, इट वॉज जनवरी या it was month of January. इस प्रकार का सेंटेंस यूज आप करेंगे अपने कहानी में, अपनी स्टोरी में डेवलप करते समय आपकी स्टोरी राइटिंग में चार चांद लग जाएगा, पक्का पक्का पक्का। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड आपको क्या बताने वाली है। दे दे। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति की स्थिति दिखलाने के लिए सेंटेंस आए, अब ये सेंटेंस क्या होता है समझ लीजिए। जैसे एक जंगल में शेर, कुछ शेर थे, एक जंगल में कुछ शेर थे, तो यहाँ पर शेर की स्थिति दिखाई गई कहाँ? जंगल में। मेरे परिवार में पांच सदस्य थे, नदी में दो मगरमच्छ थे, तालाब में पच्चीस मेढक थे। ऐसी कंडीशन में आप देयर का यूज करते हैं। जैसे एक रा एक गांव में एक किसान था, there was a farmer in a place. Structure देखिए english का, देयर वाज है, उसके बाद डैश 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 में आप उस ऑब्जेक्ट को रखेंगे, there was a farmer place रखेंगे, in a village, in a city, in a market, in a forest, जो भी रहेगा। और ये सेंटेंस आपको हंड्रेड परसेंट स्टोरी में पहला ही मिलता है। जैसे एग्जाम्पल, एक बार की बात है, वंस अपॉन टाइम, एक गांव में एक किसान था, there was a farmer in a village. अब जरा ध्यान दीजिएगा, अगर आपने इसको लिखा एक गांव में एक किसान था, तब तो there was a farmer in a village.
अगर आप इसी को लिखना चाहते हैं, एक गांव में एक किसान रहता था, तब आपने जो पहला नियम पढ़ा सब्जेक्ट वर्ब सेकंड फॉर्म, तब उसका यूज करेंगे। There lived, a farmer lived in a village. एक गांव में एक किसान रहता था, a farmer lived in a village. और एक गांव में एक किसान था, there was a farmer in a village. दोनों तरीके से आप कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। नेक्स्ट, ये सेंटेंस यदा कदा आते हैं, अगर आप चाहें तो इनका यूज कर सकते हैं। इस रूप में, इस फॉर्म में सेंटेंस को लाइए और उसको कन्वर्ट कीजिए। जैसे हिंदी वाक्य में वाला था, जैसे वह जाने वाला था, मैं पढ़ने वाला था, वो सोने वाला था। इसका नियम क्या होता है? सबसे पहले आप लगाएंगे सब्जेक्ट, उसके बाद वाज या were plus to plus V one, V one में present form of the verb. जैसे वह स्कूल जाने वाला था, he was to go to school, he was to go to school. मैं पढ़ने वाला था, आई वॉज टू स्टडी। लेकिन अगर आपके वाक्य में जोर देकर बोलते हैं वाला ही था, वह पढ़ने वाला ही था, मैं निकलने वाला ही था, मैं नदी पार करने वाला ही था, तब इसका स्ट्रक्चर आप देखें क्या होगा। Subject plus was were plus about to, about to plus V one. जैसे मैं स्कूल जाने ही वाला था, I was about to go to school. ये स्ट्रक्चर आप ध्यान रखेंगे, अपनी स्टोरी में कहीं ना कहीं इसका यूज अवश्य करिएगा, अच्छा लगेगा। नेक्स्ट स्लाइड है, अगर हिंदी वाक्य अंत में ना था, नी थी या पढ़ता था, पढ़ती थी, जैसे उसे जाना था, उसे पढ़ना था, मुझे स्कूल जाना पड़ता था, मुझे नौकरी करना पड़ता था, इस प्रकार के सेंटेंस में आप स्ट्रक्चर देखेंगे अंग्रेजी का। पहले सब्जेक्ट लिखें, उसके बाद had to, had to plus V one. जैसे मुझे जाना था, आई हैड टू गो। मुझे काम करना पड़ता था, आई हैड टू वर्क। मुझे पत्र लिखना पड़ता था, I had to write letter. अब नेक्स्ट स्लाइड आई देखते हैं क्या है। अब आपने पूरी स्लाइड देखी, अब आप शुरू करेंगे story writing. सबसे पहले आप क्या करेंगे, तीन या चार लाइन में इंट्रोडक्शन देंगे, मतलब किसके बारे में कहानी लिखने जा रहे हैं, परिचय देंगे, शुरुआत नहीं, परिचय। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पर एक farmer की कहानी ली गई है, वंस अपान ए टाइम, ये तो आपका शुरुआत का स्टोरी में रहेगा ही रहेगा। Once upon a time there was a farmer in a village. देना देर का यूज आया पर एक बार की बात है, एक गांव में एक किसान था।
Farmer's name was Gopal. Farmer का नाम गोपाल था। जैसा काम है, जैसा वेशभूषा है, उसी के नाम पे आप आधार रख देंगे। अब यहाँ राजे की बात है, राजा की किंग की बात हो, भानु प्रताप सिंह, राम प्रताप सिंह, इस, इस ऐसा लिखेंगे। अब किसान है तो क्या लिखेंगे? गोपाल लिखेंगे, रामू लिखेंगे, गोलू लिखेंगे। और कोई स्टूडेंट हो, विपिन लिखेंगे, रोहित लिखेंगे, राहुल लिखेंगे। ये नाम आपको अपने मन से सेलेक्ट करना है। फार्मर्स नेम वाज गोपाल, उस किसान का नाम गोपाल था। एंड द विलेज, और वह गांव, ही लिव्ड, जहां वह रहता था, वाज नोन एज रामपुरा, उसे रामपुरा के नाम से जानते थे। अब ये सेंटेंस दो तीन तो आपके लिए फिक्स हो गए, हर स्टोरी में लगा दीजिए, हमेशा शुरुआत कर दीजिए। Gopal was very hard working person, Gopal बहुत ही कठिन परिश्रमी व्यक्ति था। He would be very happy to see his green farm, वह हमेशा अपनी फसलों को देख करके बड़ा खुश हुआ करता था, बहुत खुश। इस प्रकार से तीन चार लाइंस, तीन चार सेंटेंसेस आप अपनी स्टोरी में और जोड़ करके इंट्रोडक्शन पूरा करेंगे। अब आपको अगला प्लॉट क्या लेना वो देखिए। आप धीरे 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 उसकी हैप्पीनेस, खुशी बात दिखा रहे हैं। फिर बीच में आता है कॉन्फ्लिक्ट, विरोधाभास, जहाँ पर संघर्ष जिसे बोलते हैं। अब संघर्ष में क्या दिखाएंगे? उसके जीवन में कुछ मुश्किल घड़ियां दिखाएंगे, कठिन समय दिखाएंगे। Gopal had four sons, Gopal के चार बेटे थे। And they are all lazy and passive, सारे के सारे बड़े आलसी और निष्क्रिय थे। They don't help the farmer, वे उस किसान की माने अपने पिता की कोई हेल्प नहीं किया करते थे। They would wander here and there, ये इधर उधर घुमा करते थे। इस प्रकार से आप स्टोरी में आगे बढ़ाए, कॉन्फ्लिक्ट हो गया, मन दुख का समय है। दुख के बाद में आपको सल्यूशन देना है, आपको उसमें एक सल्यूशन देना, हल देना है, उसका देने का प्रयास करेंगे। उसके बाद इस प्रकार से आप कहानी सोल्यूशन दे करके दो तीन चार सोल्यूशन जो दे सकते हैं दे करके कहानी की बढ़िया एंडिंग कीजिए। और आपके क्वेश्चन पेपर में एंड में जो लाइन दी गई है उसको वहां लगा दीजिए। अब इस स्टोरी के नियम को पढ़ करके आप स्टोरी डेवलप करने का प्रयास कीजिए। दो चार पाँच छः कहानियाँ ले लीजिए, आउटलाइन ले लीजिए, उसको जो नियम आप बताए गए उसको सामने रख करके पूरा का पूरा उसको दो बार तीन बार लिखने का प्रयास कीजिए। मुझे पूरा विश्वास है स्टोरी आपको समझ में आ गई होगी और इसका भरपूर लाभ आपको आपके एग्जाम में मिलेगा। और हाँ, अगर आपको ये कहानी लिखने का तरीका अच्छा लगा, आप अपने दोस्तों में, अपने सगे संबंधियों में, दबाकर शेयर कीजिए और स्टोरी दूसरों तक पहुंचाने का पुण्य कमाइए। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं वीडियो तो सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें। Thank you very much. फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही वीडियो के साथ।